तलगान 2001, जुधा अकबर 2008 और मुहनजोदारो 2016 के बाद एक बार फिर डाइरेक्टर आशुतोष गवारिकर पीरियड फिल्म के साथ सिनेमा घरों में लौट रहे हैं। उनकी अपकमिंग फिल्म पानीपत का ट्रेलर मंगलवार को रिलीज हुआ। ट्रेलर देखने के बाद जहां फिल्म और ट्रेड एक सपर्प्स इसकी तारीफ कर रहे हैं तो वहीं ओडियन्स को माराथा युद्धा के किरदार में अर्जुन का पूर पसंद नहीं आ रहे हैं। क्या कहते हैं एक सपर्प्स ट्रेलर शेर करते हुए ट्रेड एना लिस्ट तरा नादाश ने लिखा है। संजेद दत्त का तिल लग रहे हैं अर्जुन कपूर और कृती सेनन के कुछ intense moments हैं। डायरेक्टर ने जैसे पहले कभी न देखे गए वार को कैप्चर किया है। ओडियन्स का फर्स्ट रेक्शन ट्रेलर देखने के बाद ओडियन्स के रेक्शन भी सामने आने लगे हैं। ज्यादतर पेश्वा सदा शेवराव भाव के रोल में अर्जुन कपूर को कमजोर बता रहे हैं। स्टेंडिंग हैं। सिर्फ अर्जुन कपूर मुझे सच्चे योध्धा की फीलिंग नहीं दे रहे हैं। रणवीर सिंग की तरह नहीं। एक यूजर का कमेंट है अर्जुन कपूर की एक्टिंग उनके रोल के साथ मैच नहीं हो रही है। यह है फिल्म की कहानी फिल्म की कहानी मराठा योध्धा सदा शेवराव भाव और अफगानिस्तान के शासक एहमद खान अब्दली दुरानी समराज्य का संस्थापक के बीच हुई पानीपक की तीसरी लडाई पर आधारित है जो 1761 में हुई थी। संजेद दत्त का दमदार रोल 6 दिसंबर को रिलीज होने जा रही इस फिल्म का ट्रेलर जबरदस्थ है। संजेद दत्त अबदली के रोल में एकदम फिट और दमदार लग रहे हैं। हाला कि सभा शेवराव भाव की भूमिका में अर्जुन फी के नजर आ रहे हैं। वहीं उनकी पत्नी पारवती बाई के किरदार में कृती सेनन खूपसूरत लग रही हैं। ट्रेलर में मोहनीश बहल, पदमिनी कोलह पुरे, सुहा सिनी मुले, जीनत अम्मान और मंत्रा भी अपने किरदार में फिट नजर आ रहे हैं।